ये है Pixel 8 और ये है Pixel 8 Pro इसके ओपर मैंने ये कवर लगाया हुआ है जो कि इसे एक यूनिक सा लुक देता है और काफी बढ़िया प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करता है वैसे ये जो handsets है ये इंडिया में लॉच हो चुके है और इनका जो pricing है ये हाईर साइड में है ये जो Pixel 8 है इसका pricing शुरू होता है 75999 और ये जो Pixel 8 Pro है इसका pricing है 1,6,000999 तो definitely जो pricing है वो हाईर साइड में है वैसे Pixel के जो phones है ये आपको एक अलग ही level का experience देते हैं लेकिन इस बार पिक्सल 8 का जो प्राइजिंग है इसके कारण हो सकता है कि काफी लोग जो है वो पिक्सल 8 की तरफ न जाएं वैसे जो handsets है ये ना सिर्फ आपल स्मार्टफोन के रेंज में है बलकि Android स्मार्टफोन जो है अन्य ब्रैंड्स के उनके रेंज में भी है इनका जो प्राइजिंग है इस प्राइज में आपको बढ़िया सा फ्लिप फोन्स मिल जाएगा तो बहुत कम चांसे है कि लोग जो पिक्सल फोन्स है इन्हें प्रिफर करेंगे वैसे जिन लोगों को खरीदना नहीं है उनके लिए अल्रड़ी एक भाना मिल गया है कि पिक्स लेकिन अनफॉचिनेटली पिक्सल के कोई भी स्टोर्ज नहीं है जहां पर आप जाके पिक्सल के जो फोन्स है उन्हें टेस्ट कर पाएं मुझे लगता है कि अगर पिक्सल कुछ शोरूम्स खुले जहां पर एक्स्क्लूजिवली पिक्सल के फोन्स हो और जिने जो यूज सेल्स है वो कैसा है पिक्सल का जो आफटर सेल्स है वो इतना ज़ादा फिलाल स्ट्रॉंग नहीं है लेकिन फोन है इन में पिक्सल ने कुछ ऐसी चीज़े दिया हुआ है जिसके कारण हो सकता है कि कुछ लोग एट्रैक्ट हो जैसे कि यह जो पिक्सल 8 प्रो है इसमें एक मिलता रहेगा वैसे मैं जो पिक्सल 8 प्रो है से मेरा प्राइमरी फोन की तरह यूज कर रहा हूं और यह जो पिक्सल 8 है यह मुझे काफी बढ़िया लगा इसका साइज है यह मेरे हिसाब से काफी अच्छा है लेकिन इसमें कुछ इंट्रस्टिंग फीचर से जिसके कारण मैं यह जो पिक्सल 8 प्रो है यह फिलाल यूज कर रहा हूं तो इस वीडियो में मैं आपको वैसे तो दोनों स्मार्टफोन के अंबॉक्सिंग करके बताने वाला हूं लेकिन ज्यादा करके मैं यह जो पिक्सल 8 प्रो है इसके बारे में आपको बताने वाला हूं देखते र यह 128 GB वाला वेरियंट है और इसके बॉक्स के अंदर यह है है हैंसेट इसके जो कलर है यह मुझे काफी पसंद आया और इसके जो बिल्ड और फिनिशिंग है यह भी काफी इंप्रेसिव लेवल की है इसके अपर यह फिल्म लगा हुआ है इसे मैं निकाल देता हूँ अमेजिग स्मार्फोन अमेजिंग बिल्ड और फिनिशिंग और अमेजिंग हन्ड फील यह सेंम ट्रेटर पिन यह है बुकलेट और यहां पर त्यप धू यूस बी अड़ाप्टे दिया उए है प्लस ताइप सी ट्यू टय।केशी केबल दिया है यह बोक्स है इसमें चार् लगा हुआ है इसे में निकाल देता हूँ इसमें सिल्वर साइड दिया हुआ है प्लस जो बैक है यह इस प्रकार का दिखता है मैट फिनिशिंग के साथ में ब्लू कलर का है टाइप सी टू योस्बी अड़ाप्टर टाइप सी केबल और इसके अंदर है बुकलेट प्लस इसका परफॉर्मंस है इससे मैं काफी इंप्रेस्ट हूँ इसमें गूगल टेंसर जी 3 4NM प्रोसेसर यूज किया गया है यह लिटेस्ट प्रोसेसर है गूगल का जो की अगेइन इसे यूनीक बनाता है अपने काफी वीडियो देखा होगा जहां पर थर्मल्स के बारे में लोग बात कर रहे हैं और जो हीट अप है उसके बार में बात कर रहे हैं वैसे यह जो हैंसET है यह जदा हीट अप ने होता है इस पर मैंने गेंजी भी खिला है मैं रोज गेंज surrounding की तरह मैं यूज कर रहा हूं मतलब की WhatsApp, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube यह सारे जो एप्लिकेशन्स हैं वो मैं इ इस फोन को ऐस डेली ड्राइवर की तरह मैं यूज़ कर रहा हूँ। फिलाल अभी तक कोई इशू नहीं आया है और यह जो हैंसेट है यह बिल्कुल भी अभी तक हीट अप नहीं हुआ है। थर्मल्स की बात करें तो काफी लोग ने कहा है कि जो थर्मल्स है यह बहुत ही जल्दी नीचे जा रहे हैं। अब थर्मल्स क्या है मैं आपको समझाता हूँ। तक कि जो हीट अप है वो रेडियूस हो जाए। और इस दोरान हो सकता है कि आपको कुछ लाग मिले। और कभी कबार ऐसा होता है कि जो प्रोग्राम्स आप यूज़ कर रहे हैं उसको उतना पावर देनी की जरूत नहीं पड़ती है। जो system है ये काफी intelligent हो चुका है तो वहाँ पर भी जो thermals है वो fluctuation करेंगे लेकिन आपको जो performance है उसमें difference नहीं देखने वाला है। जो benchmark applications होते हैं वो अलग level के होते हैं और जो आप phone use करते हैं नॉर्मल day-to-day activities के लिए उसके performance है वो काफी अलग होता है। दोनों में जमीन आसमान का फर्क होता है। मैं जादा करके जो benchmark है उस पर विश्वास नहीं करता हूँ लेकिन उन्हें मैं run करता हूँ यह देखने के लिए कि एक idea मिल जाता है कि जो processor है यह किस level का है। अब इसका benchmark score है वो मैं आपको बताता हूँ। यह है Antidoo benchmark score 8,40,000 के असपास। अच्छा है not bad। लेकिन इस प्राइज में आपको और भी जाता powerful hardware मिल सकता है। वैसे जो hardware है इसका performance काफी अच्छा है और यह stereo speakers के साथ में आता है। यह जो game है मैंने इस पर काफी खेला है और काफी बढ़िया experience मिला है। तो जो Pixel 8 Pro है इसके उपर मैंने यह case लगाया हुआ है जो की इसे एक unique सा look देता है। वैसे जो handset है यह इस परकार का दिखता है। handset की build of finishing है काफी बढ़िया है, जो hand feel है यह भी काफी अच्छा है। user experience काफी अलग level का है, और यह देखे मैंने इस पर जो wallpaper है वो यही same color का दिया हुआ है, ताकि जब मैं इस handset को use करता हूँ तो काफी amazing सा feel मिलता है। Pixel 8 Pro पर triple camera setup दिया हुआ है, रियर साइड पर जिसमें 50 megapixel, 48 megapixel और 48 megapixel के triple camera setup दिया हुआ है। camera के बारे में अधिक जान करें, मैंने video के description में दिया हुआ है, gyro EIS और OIS के साथ में आता है, 10 bit HDR video recording कर सकता है, और जो front selfie camera है, वो है 10.5 megapixel का, चलिए अब जो camera का application है, उसमें जाते हैं, तो यहाँ पर दिखे जो photo mode है, इसमें आपको ultra wide का option मिलता है, यह है wide angle option और यह है telephoto option और यह जो photo mode है, यहाँ पर देखे नीचे ही, आपको video का भी option मिल जाता है, इमेजिटली आप switch कर सकते हैं, और यह जो button यहाँ पर दिया हुआ है, यह है manual control के लिए, तो यहाँ से आप shadows, white balance, basically हर एक चीज, जो की एक professional photographer चाहेगा, वो आपको यहाँ पर मिल जाता है, तो manual controls, इमेजिटली आप access कर पाएंगे, और इसके अलावा यह है portrait mode, long exposure, action plan, और night sight, night photographic के लिए panorama, खास करके अगर आप video mode में जाएंगे, तो यहाँ पर देखे बलर का भी option दिया हुआ है, जो की background को blur करता है, और pan, smooth movements के लिए आप इसे use कर सकते हैं, slow motion का भी option यहाँ पर दिया ह और काफी easy to use है, वीडियो में यहाँ से आप जो resolution है, उसे setup कर सकते हैं, यह देखे, 10 bit HDR recording कर सकता है, मैंने वो enable रखा हुआ है, तो इसमें जो AI features दिया हुआ है, उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ, यह देखे, जो short है, यहाँ पर यह तो बंदे हैं, जो की jog कर रहे है और यहाँ पर जो edit option है, इसमें जाके, photo मैंने शूट कर दिया है, edit में जाके मैं अगर चाहूं तो, first thing तो, अगर मुझे blur करना है, तो मैं blur कर सकता हूँ, portrait blur का option है, बाद में भी कर सकता हूँ, normal photo shoot करने के बाद भी मैं blur कर सकता हूँ, लेकिन जो interesting चीज है, वो try करते हैं, magic eraser, अब यह automatically, जो scene है, उसे analyze करने वाला है, और कुछ elements, जैसे कि यहाँ पर इसने यह दो बंदे को detect कर लिया है, और अब मैं चाहूं तो, इसे erase कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर यह इतनी बढ़िया तरीके से काम नहीं किया है, अगर मैं zoom in करूं, तो देख सकते हैं, कि यह यहाँ पर जो patches है, वो इतना अच्छा नहीं है, ऐसा लग रहा है कि यह edit किया हुआ है, यहाँ पर कुछ न कुछ चीज थी, AI feature तो है, लेकिन यह जो AI feature है, इसे use करने के लिए अगर आप थोड़ा सा अपना AI भी use करेंगे, तो काफी अच्छा रहेगा, मतलब कि यह समझना के लिए shoot किया हुआ है, यह काफी simple shot है actually, और अगर मैं यह subject है, इसे erase करने की कोशिश करूँ, तो पीछे background अगर आप देखें, तो जादा complicated नहीं है, बहुत ही simple सा background है, यह जो चीज है, काफी बढ़िया तरीके से मैं AI का जो tool है, इसे use करके erase कर पाऊंगा, तो यहाँ पर म मैं circle करता हूँ, यह देखें, और यह automatically जो subject है, इसने erase कर दिया है, थोड़ा सा issue यहाँ पर आगया है, लेकिन फिर से mark करके, इसे भी erase किया जा सकता है, यह देखें, काफी अच्छा काम है, not bad, और इसे undo करते हैं, मान लिजे मुझे सरफ ball को erase करना है, तो यह लिजे, यह ball पूरा का पूरा erase हो गया है, तोड़ा सा जो patchwork है, आपको दिखने वाला है, लेकिन काफी situations में यह अच्छा काम कर लेता है, तो यह भी आप यूज कर सकते हैं, तो जो photo में शूट किया हूआ है, जब मैं edit में जाओंगा, तो यहाँ पर मुझे बहुत सारे AI options मिलते हैं, य जो system है, यह photo को analyze करता है, उसके basis पर यह सारे options देता है, color pop का option दिया हूआ है, तो color को दिखे, इसने pop किया हूआ है, और background को blur किया हूआ है, automatically किया है, black and white option है, and enhance अगर मुझे करना है, तो just tap करना है, यह आपका काम बहुत ही आसान बना लेता है, और खास करके अगर आपको photograph का knowledge नहीं है, तो यह जो system है, आपके लिए काफी काम में आ सकता है, अब यह जो shot है, यह मैंने multiple shots लिया हुआ है, और जब आप इस प्रकार के multiple shots लेते हैं, और edit में जाते हैं, यहाँ पर भी यह चीजों को analyze करने वाला है, और यहाँ पर दिखे कैसे, जो AI है, इसने detect किया है कि portrait options use कर सकते हैं, dynamic option है, लेकिन अगर मैं tools में जाओं, तो tools में देखे मुझे extra options मिल रहे हैं, आपर best take option मिला है, इसने automatically detect किया है कि इस प्रकार के related shots हैं, तो जो best take option है, मैं use कर सकता हूँ, अब यह जो feature है, काफी काम में आता है, जब कभी आप बहुत सारे लोगों का photo shoot करत और मेरा face अगर tap करूँ, तो मुझे यह options मिलते हैं, मैंने जानबुच के eyes close किया था, और जानबुच के मैंने अलग जगा पर देखा था, तो और यह है perfect shot, तो इस प्रकार से आप यह best take है, इसे use करके, जो AI algorithm है, यह automatically, जो face है, इसे replace करता है, और आपको एक perfect shot मिल जाता है, आपने देखा हो तो बहुत सारे shots में, लोगों का जो eyes है, वो close होता है, कुछ लोगों का, तो यहां से आप उसे ठीक कर सकते हैं, camera quality वैसे ही काफी impressive है, in fact, जितने भी pixel smartphones है, इनकी जो camera quality है, यह अलगी level के होती है, यह देखे, यह कुछ portrait shots है, ऐसा लग रहा है, जैसे कि मैं कोई DSLR camera use किया है, और यह shots मैंने outdoor shoot किया हुआ है, outdoor में भी काफी impressive results दे रहा है, जो lighting condition थी, बहुत ही harsh थी, लेकिन काफी amazing है, और यह कुछ और creative shots है, जो shots है, यह मैंने social networks पर share किया हुआ है, तो very impressive camera quality, अगर आपको photographic knowledge नहीं है, तब ही भी आप काफी बढ़िया shots shoot कर पाएं अगर आप video mode में जाएंगे, यहां पर settings में, आपको stabilization का option मिलता है, उसके अलावा speech enhancement का option मिलता है, यह basically background आवाजे है, noisy environment में, आपकी जो आवाज है उसे ज़्यादा preference देता है, इसकी जो quality है, यह मैं कहूंगा कि above average level की है, यहां पर पीशे यह जो sensor दिया हुआ है, यह basically heat sensor है खास करके अगर आप cooking कर रहे हैं, या फिर कोई machine run कर रहे हैं, उसका temperature जानना चाते हैं, तो आप tap कर सकते हैं, measure करने के लिए, तो फिलाल यह जो room है, इसका temperature है 24.8, basically यह जो area है, इसका temperature है यह 24.7 के आसपास, depend करता है कि आप कितना नजदी किसे रखते हैं, और यहां पर आ mode select करता हूं, and यहां पर यह tap करते हैं, अब जो temperature है, यह जो फीचर है, यह जो फीचर है, यह जो फीचर है, यह जो फीचर है, यह भी शायद कुछ लोगों के लिए काम में आ सकता है, इस handset का वजन तक्रिबं 213 ग्राम्स है, 8.8 mm थिकनेस है, कॉर्ण गोरिला ग्लास पीक ब्राइटनेस, पीक ब्राइटनेस 2400 निट्स, दूप में जो डिस्प्ले है, बहुत ही बड़े तरेके से विसिबल है, 292 बाई 1344 पिक्सल्स रिजूशन के साथ में आता है, और जिस्प्ले भी सपोर्टेड है, डिस्प्ले की कालिटी काफी अच्छी है, तो आपको नहां पर ये दो रिजूशन के ऑप्शन्स मिलते हैं, फुल रिजूशन या फिर हाई रिजूशन, फिलाल मैंने हाई रिजूशन पर सेट किया हुआ है, क्यामरा कॉल्टी इंप्रेसिव लेवल किया है, और बहुत सारे जो फीचर्स दिया हुआ है, अगिन डिपन करता है बहुत कम ऐसे हैंसे होते हैं, जिने मैं जैसे ही बॉक्स से निकालता हूँ, उसे इमिजेटली यूज़ करना शुरू करता हूँ, और ये उनमें से एक हैंसे है, अगर आप ये प्रोड़क्स खरीदना चाहते हैं, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया की से बॉशंगर बॉज़काते हैंसे हैं, जिने मैं जैसे हैंसे हैंसे हैं लिए प्रोड़क्क तूम मैं जैसे हैंसे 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 हुष्ष्बर